Hello everyone, I am Nehal from WsCube Tech और आज के इस वीडियो में हम एक Python Program लिखने वाले हैं, ठीक है। और जो हम आज जो Python Program लिखने वाले हैं उसका स्टेटमेंट आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम एक ऐसा Python Program लिखेंगे कि हमें क्या करना है, यूजर से एक इनपुट लेना है नंबर, ठीक है, और उसको हमें क्या करना है, रिवर्स करना है, ठीक है। जैसे कि अगर यूजर ने इनपुट दिया वन टू थ्री तो हमें उसको रिवर्स करना है थ्री टू वन, ठीक है। तो हम ये देखेंगे तो हम ये देखेंगे सबसे ईजिएस्ट वे क्या है हमारे कोई भी नंबर को रिवर्स करने का। तो सबसे ईजिएस्ट वे है कि हम उसको एज अ स्ट्रिंग कंसिडर करें, ठीक है। और जब हम यूजर से इनपुट ले रहे हैं तो हम वो एज अ स्ट्रिंग ही पाइथन उसको डिटरमाइन करता है। तो हम पाइथन हम एक नंबर यूजर से लेंगे तो वो एज अ स्ट्रिंग लेंगे और उसके बाद में हम क्या करेंगे, स्लाइसिंग ऑपरेशन से हम उसे रिवर्स करेंगे, ठीक है। तो हम देखते हैं हम कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यूजर से एक इनपुट लेंगे। तो ठीक है, यूजर से एक इनपुट ले लेते हैं, हम लेते हैं इनपुट और यहाँ पर लिखते हैं कि एंटर दी नंबर, ठीक है। इसको एक नंबर ले लिया और इसको क्या करते हैं, इसको नंबर के अंदर एक वेरिएबल में स्टोर कर देते हैं। अब देखिए हम जब भी अगर हम इस तरीके से इनपुट लेते हैं तो पाइथन इसको क्या समझता है, ये एक स्ट्रिंग है। तो वास्तव में हम इसको एज अ स्ट्रिंग ही ट्रीट करेंगे, ठीक है। बिकॉज जब मुझे आगे जो स्लाइसिंग ऑपरेशन जो परफॉर्म करना है वो मैं स्ट्रिंग के ऊपर ही कर सकती हूँ, मैं वो नंबर के ऊपर नहीं कर सकती हूँ, ठीक है। तो मैं बेसिकली इसको क्या कर देती हूँ, वेरिएबल को नाम दे देती हूँ कि ये मेरा स्ट्रिंग नंबर है, ठीक है, to avoid the confusion over here. तो मैंने यहाँ पर सिंपली क्या लिखा, इसको स्ट्रिंग नंबर ले लिया है और मैंने इनपुट लिया है कि एंटर द नंबर. तो अब ये बाय डिफॉल्ट कंसिडर किया जाएगा कि ये एज अ, आप इसमें नंबर भी अगर आप इनपुट देंगे तो ये एज अ स्ट्रिंग ही कंसिडर होएगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं ना, अब जैसे हमने कोई भी नंबर लिया तो आपको पता है कि हम क्या कर सकते हैं कि जब कोई भी स्ट्रिंग होती है तो हम उसको इंडेक्स वैल्यू से हम उसको फैच कर सकते हैं एक पर्टिकुलर जो भी एलिमेंट स्टोर्ड है वो उस इंडेक्स के ऊपर। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिखती हूँ स्ट्रिंग नंबर और जैसे मैं इंडेक्स ले लेती हूँ जैसे जीरो, ठीक है। अब मैं आपको पहले इतना वाला कोड आपको रन करके बताती हूँ, ठीक है। हम बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ताकि जिससे हमें समझ में आए कि एक्चुअली में हो क्या रहा है। तो ठीक है, यूजर से आ, आ, हमने जैसे भी बोला था यूजर से नंबर लेने के लिए, तो हमने किया वन टू थ्री, ठीक है। अब मैं देखिए मुझे अब यहाँ पर क्या करना है, मैंने कहा है स्ट्रिंग नंबर, ठीक है, ये मेरा वेरिएबल का नाम है और मैंने स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर इंडेक्स डाला है जीरो। अब जीरो के ऊपर कौन सा एलिमेंट मेरा स्टोर्ड है, वन मेरा स्टोर्ड है। तो अगर मैं इसको यहाँ एंटर करूंगी तो ये मुझे वन देगा, इसने वन दे दिया, ठीक है। ये हमारा इंडेक्सिंग होता है, हम इस तरीके से हम, क्योंकि ये जो वन है ये मेरा जीरो इंडेक्स पे स्टोर्ड है, ये जो टू है ये वन पे स्टोर्ड है, ये जो थ्री है मेरा टू के ऊपर स्टोर्ड है, ठीक है। ये तो हुआ हमारा पॉजिटिव इंडेक्सिंग में। अगर जैसे नेगेटिव इंडेक्सिंग हमें हम बात अगर करते हैं तो नेगेटिव इंडेक्सिंग लास्ट एलिमेंट से स्टार्ट होती है। तो ये जो थ्री है मेरा ये स्टोर्ड है माइनस वन पे, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर माइनस वन देती हूँ तो आपका थ्री डिस्प्ले होगा, ठीक है।
और सिमिलरली अगर मैं इसको मैं इसको पॉजिटिव इंडेक्स से भी मैं फेच कर सकती हूँ और नेगेटिव से भी कर सकती हूँ। तो मैं आपको बताती हूँ, अगर पॉजिटिव इंडेक्स से करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये देखिए जीरो, फिर ये वन और ये टू, ठीक है। तो मैंने अगर टू दिया और माइनस वन दिया तो दोनों का ही इनपुट मेरा थ्री आएगा अगर मैं वन टू थ्री इनपुट देती हूँ तो। देखिए आ गया। तो इस तरीके से जो ऊपर वाला लिखा है ये तो पॉजिटिव इंडेक्सिंग के लिए मैंने लिखा है और ये वाला मैंने क्या लिखा है, नेगेटिव इंडेक्सिंग के लिए लिखा है, ठीक है। तो हमें अब पता चल गया कि इस तरीके से होता है। मगर अगर मैं बात करूं कि अगर हमें स्लाइसिंग करनी है, ठीक है, मतलब बीच के कोई एलिमेंट्स को हमें फेच करना है या एक पर्टिकुलर रेंज से लेके कहीं तक हमें जाना है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम स्लाइस नोटेशन यूज करते हैं, ठीक है। स्लाइस नोटेशन क्या होता है, इस तरीके का जो कोलन होता है ना, ये ऐसा स्लाइस नोटेशन का हम यूज करते हैं, ठीक है। This is about the slice notation. तो ठीक है, तो अगर जैसे मुझे अगर फेच करना है तो मैं क्या लिखूंगी, मैं यहाँ पर इसके पहले लिखती हूँ स्टार्ट इंडेक्स, फिर स्लाइस नोटेशन और एंड इंडेक्स, ठीक है। अब जो स्टार्ट इंडेक्स होता है ना वो तो इंक्लूडेड होता है, ठीक है। तो जैसे अगर मैंने यहाँ पर जीरो लिखा तो वो जीरो से ये वन से चालू कर देगा, मगर जो स्लाइस नोटेशन के बाद में जो एंड इंडेक्स लिखते हैं ना वो एक्सक्लूडेड होता है हमारा। तो जैसे अगर मैंने लिखा जीरो वन, मतलब जीरो से लेके अगर मैं यहाँ लिखती हूँ, जैसे मैं जीरो से लिख के और मैं यहाँ पर लिखती हूँ जैसे जीरो वन टू, तो टू मेरा जो रहेगा ना वो मेरा इंक्लूडेड नहीं रहेगा, तो वो मेरा क्या प्रिंट करेगा, सिर्फ वन और टू ही मेरा प्रिंट करेगा। देखिए ठीक है, इसने मेरा वन टू ही प्रिंट किया, क्योंकि मैंने आपको क्या बोला, ये जो टू रहता है आपका ये एक्सक्लूडेड होता है, ये इंक्लूडेड नहीं होता है। तो अगर मुझे थर्ड एलिमेंट को भी फेच करना है तो इसके लिए मुझे वन एलिमेंट एडिशन करना पड़ेगा, मतलब थ्री लिखूंगी तब जाके वो टू करेगा। तो देखिए मतलब अगर मैंने वन टू थ्री लिखा, अब ये पूरा जीरो से लेके मेरा एंड तक जाएगा। और इसकी जगह अगर मुझे थ्री नहीं लिखना है ना, तो अगर मैंने इसको अगर ऐसे ब्लैंक छोड़ भी दिया तो ये बाय डिफॉल्ट एंड तक मेरा चला जाएगा। तो देखिए मैं इसको रन करती हूँ, मैंने लिखा वन टू थ्री, तो देखिए इसने मेरा पूरा यहाँ पर इस तरीके से प्रिंट कर दिया, ठीक है। तो हमें ये पता चल गया है कि हमारा जो स्लाइस नोटेशन के पहले जो हम लिखते हैं स्टार्ट इंडेक्स वो इंक्लूडेड होता है, स्टार्ट इंडेक्स मतलब स्लाइस नोटेशन के बाद में जो हम एलिमेंट लिखता है वो एक्सक्लूडेड रहता है। और अगर हमें लास्ट एलिमेंट तक जाना है तो हमें वन प्लस एलिमेंट करना पड़ता है, तब जाके वो हमारे पूरे एलिमेंट्स लेता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे ना, हमने अब यूजर से इनपुट ले लिया, तो जैसे हमने वन टू थ्री ले लिया। अब मैं क्या करूंगी यहाँ पर सिंपली, अगर मैंने कुछ भी यहाँ पर नहीं लिखा तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर जो भी है वो स्टार्ट करेगा और टिल दी एंड जाएगा। और मैं यहाँ पर एक और स्लाइस नोटेशन ले लेती हूँ, मैं लिखती हूँ माइनस वन। अब ये क्या रहेगा, ये माइनस में हमारा चालू करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली क्या होगा, जैसे मैं इसको रन करती हूँ तो मैंने लिखा वन टू थ्री, तो देखिए इसने थ्री टू वन इस तरीके से मेरा प्रिंट कर दिया, ओके। क्योंकि मैंने यहाँ पर आगे का जो आ, ये स्लाइस नोटेशन, पहला तो होता है हमारा स्टार्ट इंडेक्स, फिर होता है एंड इंडेक्स और फिर होता है ये स्टेप साइज। तो स्टेप साइज मैंने क्या दिया, पहले जो बाय डिफॉल्ट तो क्या होता है वन होता है, मतलब वो वन वन डिफरेंस उसमें दे देता है, बट मैंने अगर माइनस वन बोल दिया तो वो रिवर्स में हमारा प्रिंट होता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम हमारी स्ट्रिंग को हम रिवर्स कर सकते हैं, ठीक है।
अब ठीक है, ये तो हमारा कोड हो गया, हमने हमारी ना जो भी हमारा नंबर है उसको हमने क्या किया, रिवर्स कर दिया, ठीक है। बट सपोज अब मुझे इसके ऊपर क्या करना है, मुझे कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करना है, जैसे थ्री टू वन है तो मुझे जैसे प्लस वन करना है, प्लस टेन करना है, या मुझे इंटू करना है, वो भी कर, जो भी करना है मुझे यहाँ पर मैथमेटिकल कैलकुलेशन, तो वो मैं स्ट्रिंग के साथ नहीं कर सकती हूँ। तो देखिए अभी सपोज मैं इसको क्या करती हूँ, एक वेरिएबल में स्टोर कर देती हूँ, ठीक है। तो ये मेरा क्या है, सपोज ये मेरा है रिवर्स और ये मेरा स्ट्रिंग है, ठीक है ना, ये मेरा Reverse String है। अगर मैं आपको इसका ना डेटा टाइप बताऊं, अगर मैं इसको करती हूँ प्रिंट और मैं टाइप करती हूँ मैं इसका Reverse String, तो ये देखिए ये आपको क्या बताएगा, ये स्ट्रिंग का, जैसे मैंने कहा वन टू थ्री, तो इसने क्लास स्ट्रिंग मुझे बताया, ठीक है। और मैं क्लास स्ट्रिंग के ऊपर मैं अपना ये नहीं कर सकती, जैसे अगर मैं सपोज यहाँ पर अगर Reverse String जो मेरा है, ये जो आ रहा है, इसको अगर मैं करती हूँ प्लस वन, ठीक है, और मैं इसको अगर प्रिंट करने की कोशिश करती हूँ, या मैं चलो इसको प्रिंट करता है, ठीक है, तो ये एरर देगा, क्योंकि ये जो Reverse String है ये आपका किस में है, ये आपका है स्ट्रिंग के अंदर, ठीक है। और जो आप ये जो वन कर रहे हो ये न्यूमेरिक वैल्यू है, तो इसने वही बोला है can only concatenate string to string, मतलब ये ये स्ट्रिंग और ये भी स्ट्रिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, मुझे तो नंबर इसको ऐड करना है, तो मैं सिंपली क्या करती हूँ, इसको अपना ना इंटीजर में कन्वर्ट कर लेती हूँ। तो इसको मैं इंट में कन्वर्ट कर लूँगी, तो ऐसे, ठीक है। अब मैंने इंट में कन्वर्ट इसको कर लिया Reverse String को, अब ये इंट में हो जाएगा। और अब मेरा जो भी मैं नंबर करूंगी, ठीक है, जैसे मैंने कहा वन टू थ्री, और इसको इसने रिवर्स कर देगा और इसने इसमें क्या करा है, थ्री टू टू इसने डाल दिया। मैं इसको कोड को और मैं वेरिएबल्स में स्टोर कर देती हूँ ताकि आपको ये समझने में ईजी हो जाए। तो मैं यहाँ पर इसको क्या देती हूँ, ये मेरा आंसर है, ठीक है, और मैं यहाँ पर इसको करती हूँ प्रिंट आंसर, और यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, वो रिवर्स को भी प्रिंट कर देती हूँ ताकि जिससे हमारा क्या हो, Reverse String भी हमारी डिस्प्ले हो। और मैं यहाँ पर एक टेक्स्ट भी डाल देती हूँ कि ये हमारी क्या है, Reverse String है या Reverse Number, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसका, यहाँ पर भी आप इस तरीके से आप लिख सकते हो कि आंसर, ठीक है, इस तरीके से। तो मैंने इसको रन किया, मैंने लिखा वन टू थ्री, तो देखिए इसने इसको क्या है, रिवर्स नंबर कर दिया, थ्री टू वन कर दिया, और मैंने क्या किया, थ्री टू वन के अंदर प्लस वन कर दिया, तो इसने थ्री टू टू इस, इस तरीके से प्रिंट कर दिया। आप इस तरीके से सिमिलरली कोई भी आउटपुट आप ले सकते हैं। सपोज मैंने फाइव फोर सिक्स लिया, इसने इसको रिवर्स किया, सिक्स फोर फाइव किया और उसके अंदर वन ऐड कर दिया। तो आप यहाँ वन ऐड करिए या कुछ भी मल्टीप्लिकेशन आपको परफॉर्म करना है, बिकॉज आप ये सब ऑपरेशंस इंटीजर वैल्यूज पे ही कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बस मेन लॉजिक इसका यही है कि किस तरीके से आप इसको रिवर्स कर सकते हैं। तो रिवर्स आपको इस तरीके से स्लाइसिंग नोटेशन का यूज करके आपको इस तरीके से करना पड़ेगा। मैंने अगर सिर्फ यहाँ पर इस तरीके से ब्लैंक लिख दिया तो बाय डिफॉल्ट वो स्टार्ट और एंड को कंसिडर करेगा, और यहाँ पर क्या है माइनस वन लिखा है तो रिवर्स ऑर्डर में चलेगा, ठीक है। वन लिखती हूँ तो वो इस तरीके से चलता है वन टू थ्री फोर ऐसे, और जब माइनस वन करूंगी तो रिवर्स में हो जाएगा मेरा, ठीक है। तो मैं आशा करती हूँ आपको ये लॉजिक समझ में आ गया होगा, और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को डू सब्सक्राइब करिए, ठीक है। अगले वीडियो में मिलते हैं।